खबर बिजनौर से है बिजनौर जिले में एक चिट फंड कंपनी लोगों का करोडो रुपया लेकर भाग गई इसमें लोगों के जेवराद भी शामिल है बिजनौर के नगीना में मुहला लुहारी सराय के बाहर भीड लगी हुई है सैकडो ग्रामीड अपनी खून पसीने की कमाई के लिए हंगामा कर रहे है दरकार है कि कैसे भी करके उनकी जमापुंजी वापस मिल जा क्योंकि चीट फंड कंपनी अलफैजान मुस्लिम फंड लिमिटेट का मालिक उनकी जमापुंजी लेकर फरार हो गया है दरसल पूरा मामला ठगी का है अलफैजान मुस्लिम फंड लिमिटेट का मालिक फैजी रातो रात एक हजार से ज़्यादा खाता धारकों की जमापुंजी और जवरात लेकर फरार हो गया है ये फंड कंपनी पिछले पाच सालों से चल रही थी ग्रामीडों के यहां 50 करोड की नगदी और सोने चांदी की जेवर जमा थे जैसे इस अंचालक के भागने की भना खाता धारकों को लगी तो वो फंड के दब्तर पर जमा हो गए और हंगामा काटा सड़क जाम कर दी जैसे ही मामले की जानकारी परशासन को मिली तो पुलिस मौके पर पहुच गए और किसी तरह से जाम को खुलवा दिया अभी तक लगए तेड़ सो अप्लिकेशन पराप्त हो चुकी है जाज परताल करके, साच संकलित करके, ठोस कारवाई की जाएगी कोरोना धर नहीं देखता, जात नहीं देखता अमीर गरीब उच नीच नहीं देखता कोरोना सिर्स देखता है लेकिन आप उसे मौका मत दीदिए बस इतना कीजिए जब कभी दक्तर से पाजार से घर लो कीए तो इतना ख्याल जरूर रखोधे कहीं आपके साथ कोरोना आपके घर तो नहीं जा रहा बुलिये मत, कोरोना अभी जिन्दा है